कि जलाईये मत तो यह सब हम आज से कह रहे हैं लोगों को पूरे तोर पर जब लोगों को हम कहने की कुसिस कर रहे हैं इस बार भी हमें कह दिया है तो बगर मेरे होता उसी के चलते असर ही पड़ता है कि हिस सब को समझना चाहिए इसमें कोई शक्ति कि हम बोलें नई उनका बात कर जवाब नहीं ना देते हैं विकार की बात कर दें तो कोई बात नहीं करता है मैं आपके साथ प्रिमा देखे राज सवा संसल सुसील कुमार मोधी लगातार एक बयान दे रहे हैं कि जेडियू का बिले आज जेडिय में हो जाए इसको लेकर श्रिया सस्तेज है कल भी तेजस्वी आदब से इस पर सवाल किया था तो उन्होंने चुपी साथ लिया और आज भी तेजस्वी आदब ने इस सवाल पर चुपी साथ लिया आप बताते चले कि ब्यार के मुखमंतरी नितीज कुमार से भी यही सवाल किया गया तो उनका वीच पर भी कोई रियक्शन नहीं है हालाकि यह सब जो बाते हो रही है यह बेकार की बाते हैं पहले हम आपको नित इन सब जीजों के बारे में पूरी जानकारी ले लिश्वी जाए और हम सब जगा लोगों को एलर्ट किये रहे हैं और आप सब को मालूम है कि कितना बार हम 18 से ही इतना लोगों को तो बार हम 18 से ही कितना सब जाए हैं कि जलाइए मत तो यह सब हम आज से कह रहे हैं लोगों सब लोगों को कहने की कुसिस करते हैं, इस बार भी अपने कहा दिया है, पुरे पार पड़ते ही, और वो लिली का होता है, उसी का चलती असर ही पड़ता है, कहीं सब को समझना चाहिए, इसमें कोई शक्राइब टुशिल मोधी कर रहे हैं कि येड्यू का बिलाए हो जाएगा, इसे देकिर का बात का जवाल मों लगां कि अपने सहाय का में था पारियू का वेसी का कि यह लोग बात कर रहे हैं यह तमाम बाते बेकार की बात है इसे कोई लेना देना नहीं उतना ही नहीं जिस तरीके से बिहार का पॉलूशन बढ़ रहा है और दिल्ली के श्रीम अरवी केजरी वाल इस पर चिंता जता रहे हैं तो मुखवंतरी नितीश कुमार ने कहा कि हमने अधर मत यह सब हम आज से कह रहे हैं लोग को पूरे दोर पर अधर जब लोगों को कहने की कुसिस कर रहे हैं इस बार भी हमें कह दिया होता है तो बगर में लोगता उसी के चलते असर ही पड़ता है कि ही सब को समझना चाहिए इसमें कोई शक्तित हैं हम बोलें ना इनका ब अधर में तो कोई सबात ने करता